Welcome back to bodybuilding TV दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है Bodybuilding Tv में। आज हम काफ़ी सारे फिटनेस इंडस्ट्री के, बॉडी बिल्डिंग इंडस्ट्री की न्यूज़ लेके आए दोस्तों इस वीडियो में। तो ये वीडियो पूरा ज़रूर देखना दोस्तों, लाइक करना इस वीडियो को और सब्सक्राइब करना हमारे चैनल को दोस्तों। तो शुरू करते हैं वीडियो को। फर्स्ट जो हमारी न्यूज़ है वो है रॉली द बीस्ट विंकलर के बारे में। काफ़ी दिनों से किसी कॉम्पिटिशन में कम्पीट उन्होंने नहीं किया, हाँ बट एक कॉम्पिटिशन में उन्होंने डेमो पोजिंग ज़रूर की थी लास्ट मंथ शायद, बट अभी फ़िलहाल उन्होंने ये फिजिक पोस्ट कह सकते हैं, ये पोस्ट उनके इंस्टाग्राम पे उन्होंने अपडेट की है और उसके कैप्शन में उन्होंने लिखा who is ready to see the beast again on stage. इसका मतलब कि वो तैयार हो चुके हैं, हो रहे हैं किसी कंपटीशन के लिए, बट सवाल ये है कि किस कंपटीशन में वो पार्टिसिपेट करेंगे और अपना क्वालिफाई करेंगे Mr.olympia के लिए, ये देखना पड़ेगा दोस्तों। और काफ़ी कम कंपटीशंस बाकी है अभी इस साल Mr.olympia के लिए क्वालिफाई होने के लिए, उसमें काली प्रो हो या शिकागो या टेम्पा या टेक्सास प्रो, देखना पड़ेगा किस कंपटीशन में वो कम्पीट करते हैं और क्वालिफाई करते हैं Mr.olympia के लिए। शायद उनको इन्विटेशन भी मिल जाए, काफ़ी बड़े बॉडी बिल्डर है, उनको इन्विटेशन मिल सकता है लास्ट जैसे बिग रैमी को मिला था। बट मुझे लगता है कि ये ज़रूर क्वालिफाई कर लेंगे किसी शो में कम्पीट करके, शो को विन करके Mr.olympia के लिए ज़रूर क्वालिफाई कर लेंगे, देखना पड़ेगा। आप कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए दोस्तों, आपको क्या लगता है किस शो में कम्पीट कर सकते हैं Roelly the beast Winklaar. Next जो न्यूज़ है वो है PATRIK more के बारे में। PATRIK more काफ़ी ज़्यादा रिसेंट PHYSIQUE UPDATE शेयर कर रहे हैं उनके इंस्टाग्राम पे, और हमें तो उनके पोस्ट से हर पता देख के लग ही रहा था कि उनकी फिजिक काफ़ी अच्छी हो रही है, काफ़ी शार्प उन्होंने अभी फ़िलहाल मसल बनाए हैं, काफ़ी फैट लूज़ किया है और काफ़ी लीन लग रहे हैं। इससे यही पता लग रहा था कि किसी न किसी PRO SHOW की प्रेप में तो है, बट किस PRO SHOW की प्रेप कर रहे हैं ये पता नहीं था। काफ़ी सारे प्रो शोज़ अभी बाकी है, चार पांच प्रो शोज़ जैसे टेम्पा और शिकागो और काली, तो ये इन शोज़ में किस शो में वो कम्पीट कर सकते हैं पता नहीं था। बट रिसेंट उन्होंने काफ़ी अच्छे अच्छे उनकी PHYSIQUE UPDATE उनके इंस्टाग्राम पे शेयर की, और रिसेंट जो PHYSIQUE UPDATE शेयर की है उनके आप देख सकते हैं बैक का पोज देखिए दोस्तों, कितने ज़बरदस्त बैक लग रही है, कितने थिक बैक लग रही है, काफ़ी मास भी ऐड किया है इन्होंने इस साल, और मुझे लगता है कि वो ज़रूर अच्छे शो में कम्पीट करेंगे। तो उन्होंने ये पोस्ट शेयर की उनके इंस्टाग्राम पे, trust it's all fun and games until I wanna play too, और हैशटैग में ट्वेल्व डेज़, और ट्वेल्व डेज़ में कौन सा कंपटीशन, कौन सा PRO SHOW आ रहा है अभी फ़िलहाल, तो वो PRO SHOW उसका नाम है कैलिफोर्निया प्रो। ये होता है कैलिफोर्निया स्टेट चैंपियनशिप, मई ट्वेंटी नाइन्थ को ये कंपटीशन है। और इस कंपटीशन में पहले भी PATRIK compete कर चुके हैं, विन कर चुके हैं कैलिफोर्निया प्रो को, तो काफ़ी ज़्यादा आसान होगा, काफ़ी ज़्यादा नॉर्मल होगा उनको इस कंपटीशन में कम्पीट करके PRO SHOW को विन करना फ़िलहाल के लिए। बट इस भी कंपटीशन में काफ़ी अच्छे अच्छे और बड़े बड़े नाम आ रहे हैं दोस्तों, आगे वीडियो में आपको पता चलेगा। बट फ़िलहाल के लिए PATRIK more शायद इस कंपटीशन में कम्पीट कर ले, ट्वेल्व डेज बाकी है। और आप कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए दोस्तों, आपको क्या लगता है कि शो को विन कर पाएंगे क्या PATRIK more. सो नेक्स्ट जो अपडेट आ रही है वो HASSAN MOSTAFA के बारे में। न्यूयॉर्क प्रो में काफ़ी अच्छी फिजिक दिखाई HASSAN MOSTAFA ने, बट उतनी ज़्यादा लीन और शार्प ये फिजिक नहीं थी। बट फिलहाल ऐसा लग रहा है कि वो हार नहीं मानेंगे और टेन डेज़ के बाद एक और कॉम्पिटिशन में वो कम्पीट करने वाले हैं, ऐसा उन्होंने अपडेट किया उनके इंस्टाग्राम पे। आप देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त उनकी प्रेप स्टार्ट थी न्यूयॉर्क प्रो के लिए, बट वो नहीं कम्पीट कर पाए, उस तरह की फिजिक नहीं ला पाए और थर्ड प्लेस से ही सेटिस्फाइड होना पड़ा उनको। बट फ़िलहाल उनकी प्रेप अभी भी स्टार्ट है और वो कम्पीट करने वाले हैं जल्द ही। इस पोस्ट में आप देख सकते हैं, इस फोटो को उन्होंने इंस्टाग्राम पे उनके अपडेट किया और लिखा कैप्शन में ten days left to bring a better package than this one. तो दोस्तों टेन डेज़ में जो शो आ रहा है वो वही शो है जिसको तीन दिन पहले PATRIK more ने उनके इंस्टाग्राम पे अपडेट किया था। कैलिफोर्निया PRO SHOW अब आ रहा है, टेन डेज़ बाकी है। जो पैट्रिक की पोस्ट थी वो तीन दिन लेट थी, तीन दिन पुरानी थी, इस वजह से वो तेरह दिन थे। बट अभी फ़िलहाल जो HASSAN MOSTAFA ने अपडेट किया उनके इंस्टाग्राम पे, तो टेन डेज़ बाकी इस शो को कैलिफोर्निया को, और HASSAN MOSTAFA ज़रूर इसमें कम्पीट कर सकते हैं। और देखना पड़ेगा HASSAN MOSTAFA और PATRIK more की राइवलरी, एक कंपटीशन, हेल्दी कंपटीशन कैसा हो पाता है दोनों के बीच। और भी शायद काफ़ी ज़्यादा नाम उसमें जुड़ रहे हैं। हम कैलिफोर्निया प्रो की हर एक अपडेट आपके सामने दोस्तों लेके आएंगे इस चैनल पे। इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों और लाइक कीजिए दोस्तों इस वीडियो को। और आपको क्या लगता है HASSAN MOSTAFA इस बार इस शो में कैलिफोर्निया प्रो में क्या अपनी पीक हिट कर सकते हैं दोस्तों, कमेंट बॉक्स में लिख के मुझे ज़रूर बताना। और नेक्स्ट जो अपडेट है वो है HADI CHOOPAN के बारे में। The best top five Mr.olympia में आने वाले the consistent body builder HADI CHOOPAN, काफ़ी ज़बरदस्त फिजिक उनकी लग रही है। फिलहाल उन्होंने ये इंस्टाग्राम पे उनके पोस्ट अपडेट की और इस पोस्ट के हिसाब से अगर ये अभी रिसेंट उनकी फिजिक अपडेट हो, होगी तो बहुत ज़बरदस्त लग रही है। कंडीशन लेके चलते हैं हमेशा से और काफ़ी अच्छे ग्रेनीनेस लग रही है उनके बॉडी में और काफ़ी ज़बरदस्त उनकी फिजिक लग रही है। इस साल शायद थोड़ा साइज़ बढ़ा क्या है, देखना पड़ेगा। आपको क्या लगता है HADI CHOOPAN के इस पोस्ट के बारे में दोस्तों, कमेंट बॉक्स में लिख के मुझे ज़रूर बताइए। और दोस्तों हमारी इस वीडियो की लास्ट जो अपडेट है वो है LARRY WHEELS के बारे में। काफ़ी ज़्यादा हैवी वेट लिफ्ट करने के लिए, पावर वेट, पावर लिफ्टिंग करने के लिए, वेट लिफ्टिंग करने के लिए जाने जाने वाले LARRY WHEELS, इनके साथ एक हादसा हो गया दोस्तों। और हादसा कुछ ज़्यादा बड़ा नहीं था, उनको कुछ ज़्यादा इंजरीज नहीं, बट एक नॉर्मल हादसा था। और इस पर काफ़ी ज़्यादा कमेंट बॉक्स में उनके काफ़ी ज़्यादा हंसी मजाक हुई और मुझे लगा कि शायद इसको ऐड करना चाहिए अपने वीडियो में। तो फर्स्ट दोस्तों आप ये वीडियो देख लीजिए क्या है।
तो दोस्तों इस वीडियो में LARRY WHEELS एक शायद होटल में है और टेबल पे बैठने की कोशिश कर रहे हैं। उस टेबल पे बैठते ही उनके वेट की वजह से वो टेबल उल्टा हो गया उनके ही ऊपर और वो गिर पड़े अपने कमर पर। और इस वीडियो को अपलोड करके उन्होंने कमेंट बॉक्स में क्या लिखा, if I were to lose the arm wrestling match on twenty eighth, this is my excuse, my waist hurts from this and I cannot perform optimally. तो ये बात कर रहे हैं उनके आर्म रेसलिंग मैच के बारे में ट्वेंटी एथ को मई को, जो उनका आर्म रेसलिंग कंपटीशन है school boy versus Larry Wheels. इसकी काफ़ी ज़्यादा हाइप क्रिएट कर रखी है दोस्तों उन्होंने, उनके इंस्टाग्राम पे काफ़ी ज़्यादा प्रमोट कर रहे हैं इस चीज़ को। और ये जो वीडियो हुआ, ये जो इंसिडेंट हुआ उनके साथ टेबल वाला, तो उसके कमेंट बॉक्स में उन्होंने लिखा कि ये बगैर अगर मैं हार जाता हूँ तो मैं रीज़न ये दूंगा कि मैं गिर गया था टेबल पे से और मेरी कमर को आ चुकी थोड़ी बहुत चोट, इस वजह से मैं हार चुका हूँ रेसलिंग का मैच। ये तो काफ़ी कॉमेडी थी उनके लिए और काफ़ी मज़ेदार कॉमेडी करते रहते हैं अपने इंस्टाग्राम पे, इसी वजह से काफ़ी बड़ी फॉलोइंग लेके चलते हैं अपने इंस्टाग्राम पेज पे। और दोस्तों आज के लिए बस इतना ही इस वीडियो में रखते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिख के मुझे ज़रूर बताइए। एक बार सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों इस चैनल को, लाइक कर दीजिए इस वीडियो को। Thank you for watching.